नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। महाराष्ट्र में जो राजनीतिक हलचल है वो लगातार बढ़ती ही जा रही है और हर समय एक नए जो आ, नया इवेंट है वो हमारे सामने उभर कर आ रहा है। अभी इस समय मुंबई में NCP, Congress और Shiv Sena एक सौ बासठ विधायकों का जो है वो एक परेड कर रही है और इन्हीं सब मुद्दों पे चर्चा करने के लिए हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार निखिल वागले जुड़े हुए हैं। निखिल, NewsClick में आपका स्वागत है।
नमस्कार।
तो शुरुआत इस बात से करते हैं कि आखिर मुंबई जो महाराष्ट्र की राजनीति है उसमें इस समय हो क्या रहा है, क्योंकि एक तरफ तो Supreme Court ने कल तक का टाल दिया है हियरिंग और इस समय जो ऑपोजिशन इस समय ऑपोजिशन जो है NCP, Shiv Sena और Congress, वो एक सौ बासठ एमएलएस का जो है वो परेड कर रहा है। तो आखिर ये राजनीति में चल क्या रहा है?
महाराष्ट्र में लोकतंत्र का खून हो रहा है। एक तो पहली बात यह है कि चुनाव के नतीजे आने के बाद राज्यपाल में राज्यपाल ने इनविटेशन दिया था भारतीय जनता पार्टी को। उन्होंने गवर्नमेंट बनाने को रिफ्यूज किया था क्योंकि उनके पास मेजोरिटी नहीं थी। इसके बाद राज्यपाल ने Shiv Sena को बुलाया, NCP को बुलाया, लेकिन जब BJP को राज्यपाल ने चार दिन दिए तो इन लोगों को, NCP या Shiv Sena को सिर्फ 24 घंटे ही दिए। तो पहली बात तो ये, इस खून की शुरुआत ही, खून कथा की शुरुआत, ये जो मर्डर स्टोरी है उसकी शुरुआत हो गई राज्यपाल के साथ। राज्यपाल में ने एक दिन अचानक रात को, जिसे मैं नाइट कू या अर्ली मॉर्निंग कू कहता हूं, रात को सबको न्योता भेजा, फडणवीस को बुलाया, अजित पवार को बुलाया। सुबह पौने छह बजे राष्ट्रपति ने आदेश पर सिग्नेचर किए, कैबिनेट की मीटिंग भी नहीं हुई और फडणवीस और अजित पवार को शपथ दिलाई। ये भी लोकतंत्र का खून है, क्योंकि इस तरह से कहीं होता नहीं है। और इमरजेंसी क्या थी, आप एक दिन रुक सकते थे, सबको बुला सकते थे। जब ये शपथ हुई तब बुलाया जाता है नागरिकों से, जो प्रतिष्ठित नागरिक है इनको, राजनेताओं को बुलाया जाता है, किसी को नहीं बुलाया, दूरदर्शन को भी नहीं बुलाया, सिर्फ एएनआई का कैमरामैन इनके यहाँ था। तो जैसे कि कोई सीक्रेट ऑपरेशन हो, वैसे ये राज्यपाल ने ऑपरेशन किया है। और मेरा ये मानना है कि ये नरेंद्र Modi और Amit Shah के कहने पर हो रहा है।
अगर हम मुंबई महाराष्ट्र में जो अभी चल रहा है उसको देखें तो दोपहर में एक खबर आई थी कि सिंचाई घोटाला जो था उससे जुड़े नौ केसों को बंद कर दिया गया है। फिर खबर आई कि जो एंटी करप्शन ब्यूरो है उनके अधिकारियों ने बोला है कि इससे अजित पवार का कुछ लेना देना नहीं है। तो क्या आप थोड़ा इस पे प्रकाश डाल सकते हैं कि ये घोटाले क्या थे और आखिर क्या जरूरत पड़ी कि अजित पवार रात को उठ के जाते हैं NCP की मीटिंग के बाद और सवेरे ये खबर आती है?
देखिए, अजित पवार NCP जो तोड़ रहे हैं या BJP के साथ जा रहे जा रहे उसके पीछे ये ब्लैकमेलिंग की राजनीति है। अजित पवार ईडी के स्कैनर पर है। अजित पवार के खिलाफ महाराष्ट्र स्टेट कोऑपरेटिव बैंक के घोटाले में बहुत गंभीर आरोप लगे हैं। फिर सिंचन घोटाले में भी वो शामिल है। आज जो नौ केसेस एसीबी ने क्लोज किए, ये तो एसीबी ने ही बताया है। मैंने एसीबी का लेटर देखा है, मेरे सामने ये लेटर है और आपने देखा होगा तो सोशल मीडिया पर भी ये लेटर आ गया है। एसीबी ने नौ केसेस बंद किए हैं। सिंचन घोटाले में 24 केसेस है, टोटल 24 केसेस है, नौ केसेस बंद किए हैं। ये नौ जो प्रोजेक्ट है, इसमें से ज्यादातर प्रोजेक्ट स्मॉल इरिगेशन प्रोजेक्ट है, लेकिन जो एसीबी कह रही है, एसीबी ने जो क्लैरिफिकेशन दिया है, इसका अजित पवार के साथ कोई संबंध नहीं है। ये सरासर झूठ है, क्योंकि ये सारे के सारे केसेस, ये जो नौ केसेस है वो Vidarbha irrigation development corporation VIDC इस कॉर्पोरेशन से संबंधित है, जिसके चेयरमैन अजित पवार ही थे, क्योंकि अजित पवार इस डिपार्टमेंट के मंत्री थे। तो ये सारे के सारे केसेस जिसमें भ्रष्टाचार हुआ है, उसका उनका अजित पवार के साथ भी संबंध है, लेकिन ये छोटे प्रोजेक्ट है इसलिए छोटा भ्रष्टाचार है। बाकी जो केसेस है, अन्य आप कह सकते हैं पंद्रह जो केसेस है, ये बड़े केसेस भी है और उसमें अजित पवार का उसमें भी हाथ है। लेकिन एसीबी जो कह रही है कि आज अजित पवार का इन नौ केसेस में संबंध नहीं है, ये ठीक नहीं है। अजित पवार वीआईडीसी के चेयरमैन थे तो उनका इस, उनकी इसमें जिम्मेदारी है, मंत्री भी थे इस डिपार्टमेंट के, तो उनकी इसमें जिम्मेदारी भी है।
तो अगर हम ये कहें कि एक नौ केसेस को एक तरीके से ट्रेलर कहा जाए और अगर अजित पवार वापस BJP के पास जाते हैं और सरकार बनती है तो बाकी पंद्रह केसेस भी खत्म होने के चांसेस हैं, एक तरीके से ये ट्रेलर है।
बिल्कुल ये ट्रेलर है। नौ केसेस तो खत्म कर दिए, अभी तो ट्रेलर दिखाया, बाकी चौबीस केसेस भी खत्म हो जाएंगे। वैसे ही अजित पवार के खिलाफ जो महाराष्ट्र स्टेट कोऑपरेटिव बैंक घोटाले के आरोप है, जो ईडी अभी उसकी इंक्वायरी कर रही है, वो भी बंद की जाएगी। अजित पवार को मैंने ये चार दिन पहले सुना था, कंफर्म हो गया था कि अजित पवार और प्रफुल्ल पटेल के खिलाफ जो ईडी की कार्रवाई चल रही है, उसके लिए Amit Shah ने इन दोनों पर दबाव डाला है और Amit Shah के दबाव के कारण ही अजित पवार और प्रफुल्ल पटेल नहीं चाहते कि महाराष्ट्र में NCP Shiv Sena और Congress के साथ जाए। प्रफुल्ल पटेल और अजित पवार का मानना था कि अगर हम BJP के साथ जाते हैं तो हम बच सकते हैं, और ये कोशिश उन्होंने की है। अभी आप देख सकते हैं ये पूरी तरह से ब्लैकमेलिंग की राजनीति है। ईडी और सीबीआई का जो है वो मिसयूज हो रहा है, वो महाराष्ट्र में भी BJP ने किया है। आज भी BJP के पास मेजोरिटी नहीं है। आज देखिए आप Supreme Court में क्या हुआ। Supreme Court ने में सॉलिसिटर जनरल जो है तुषार मेहता, वो भी कोर्ट को कह रहे थे कि मुझे ज्यादा समय चाहिए। फिर जो मुकुल रोहतगी है, जो BJP और फडणवीस के लॉयर थे, वो भी कह रहे थे हमें समय चाहिए। दोनों की ये कोशिश थी कि ये मामला डिले हो। हालांकि इस मामले का जो हल है वो on the floor of the house, on the floor of Vidhan Sabha ही निकल सकता है, क्योंकि दावे प्रतिदावे तो होते रहेंगे।
और वो टेस्ट जल्दी करवाना पड़ेगा क्योंकि जहां तक जितना लंबा उसे खींचा जाएगा उतने ही ज्यादा चांसेस होंगे खरीद फरोख्त के।
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, एज सुन एज पॉसिबल जिसे अंग्रेजी में कहते हैं, ये फ्लोर टेस्ट करना पड़ेगा। मेरे समझ में नहीं आता, Supreme Court ने काल कल सुनवाई की संडे के दिन, फिर 24 घंटे टाल दिए, अभी 24 और घंटे यानी कल सुबह वो फैसला देंगे। Supreme Court सीधी तरह से ये आदेश दे सकते हैं कि फ्लोर टेस्ट करो, क्योंकि बोमई जजमेंट साफ है। बोमई जजमेंट ने कहा है कि governor house is not the place to test the majority, या कोई होटल है या कोई, कोई ऑडिटोरियम में ये मेजोरिटी टेस्ट नहीं हो सकती। This majority state, majority test can be done only on the floor of the Vidhan Sabha. तो यही करना चाहिए।
तो एक बात तो ये हो गई कि ईडी का जो खतरा था, एसीबी का जो खतरा था अजित पवार के ऊपर, वो था। पर एक तरीके से ये राजनीतिक हत्या नहीं है, क्योंकि अगर Shiv Sena, NCP और Congress को देखा जाए तो उनका तो दावा है कि उनके पास एक सौ बासठ विधायकों का सपोर्ट है, तो इस हालत में तो भाजपा अजित पवार के साथ सरकार बना नहीं पाएगी।
ऐसे तो लगता है, लेकिन अजित पवार ये मानते हैं कि उनके साथ NCP के कम से कम 35 या 40 विधायक है। अगर वो है और फ्लोर टेस्ट पर अगर वो अजित पवार के या BJP के साथ जाते हैं तो मुझे लगता है ये जो Devendra Fadnavis अजित पवार की सरकार है वो टिक पाएगी। लेकिन आज हमें Sharad Pawar ये कह रहे हैं कि अजित पवार के साथ कोई विधायक नहीं है, अजित पवार अकेले हैं और जो विधायक उनके साथ गए थे वो भी वापस आ गए। लेकिन ये फ्लोर टेस्ट में प्रूव करना होगा। आज किसी होटल में एक सौ बासठ ये लोग लाते हैं, फिर फ्लोर टेस्ट में कुछ अलग होता है, तो मुझे लगता है इसका फायदा BJP उठाएगी। क्योंकि पिछली बार क्या हुआ देखिए, 2014 में BJP के पास बहुमत नहीं था, BJP के पास 122 विधायक थे और बहुमत का आंकड़ा 145 था। Shiv Sena ने BJP को सपोर्ट नहीं किया था उस वक्त, क्योंकि दोनों पार्टियां अलग-अलग लड़ी थी। BJP ने NCP के सपोर्ट के लिए Sharad Pawar को रिक्वेस्ट भी नहीं की थी, फिर भी Sharad Pawar ने अपने आप अनाउंस किया कि हम BJP को सपोर्ट करेंगे क्योंकि महाराष्ट्र को स्टेबल सरकार चाहिए। और उन्होंने सपोर्ट कैसे किया कि NCP ने वोटिंग नहीं किया, NCP के सारे के सारे विधायक जो है वो एब्सेंट कर गए फ्लोर, फ्लोर पर। तो अगर NCP के पूरे के पूरा एब्सेंट कर गए विधायक, तो स्वाभाविकता BJP को फायदा हुआ और BJP ने ये जो फ्लोर टेस्ट था वो जीत लिया। शायद ऐसे भी हो सकता है, लोग कह रहे हैं अभी फ्लोर टेस्ट में कोई, कोई भी पार्टी या कोई भी विधायक जो BJP के दबाव के नीचे आ रहा है वो एब्सेंट कर सकता है और उससे मामला बहुत गड़बड़ हो सकता है।
पर अगर ऐसा होता है तो क्या ये Sharad Pawar की राजनीति का अंत नहीं होगा, क्योंकि वो लगातार पिछले पांच सालों से भाजपा के विरोध में बोलते आए हैं।
देखो, Sharad Pawar भाजपा के विरोध में तो बोलते आए, वो पब्लिक प्लेटफॉर्म पर भाजपा के विरोध में बोलते हैं। अभी उनको ईडी की नोटिस आ गई, उसके बाद तो वो बहुत ही ज्यादा एग्रेसिव हो गए, लेकिन Sharad Pawar का भरोसा नहीं किया जा सकता। मैं Sharad Pawar की राजनीति 1978 से आज तक देखते आया हूं। Sharad Pawar जो बोलते हैं वो करते नहीं है। आज जो अजित पवार ने बगावत की है, क्या उसके पीछे Sharad Pawar का हाथ है या नहीं, ये हमें मालूम नहीं है। कुछ दिन में ये जो मिस्ट्री है वो सॉल्व हो जाएगी, लेकिन आज Sharad Pawar का हाथ नहीं है ये हम कह नहीं सकते। देखो, Sharad Pawar Congress और Shiv Sena ने अगर डिले नहीं किया होता, उन्होंने भी बहुत डिले किया है, तो आज तक उनकी सरकार बन जाती। लेकिन पहले Congress ने डिले किया, फिर Sharad Pawar ने Sonia Gandhi को कहा कि लेटर मत दो, फिर इन्होंने लेटर देने, देने में डिले कर दिया। तो मेरे समझ में नहीं आता कि Sharad Pawar किसकी मदद कर रहे थे, Sharad Pawar कौन सी राजनीति कर, खेल रहे थे, या फिर Sharad Pawar डबल रोल खेल रहे थे या नहीं, ये भी हमें मालूम नहीं है। आज भी Sharad Pawar अजित पवार के संपर्क में हैं। अजित पवार BJP के साथ गए हैं, लेकिन NCP अजित पवार को अपील कर रही है कि वो वापस आ जाए। अपील करने की क्या जरूरत है? आप उनको निकाल दो पार्टी से, उनके ऊपर एक्शन लो। अगर उन्होंने गद्दारी की है और आप मानते हैं कि उन्होंने गद्दारी की है तो उनको पार्टी से निकाल सकते हैं, लेकिन आज तक Sharad Pawar ने ऐसा नहीं किया है। सो शक बढ़ता है इससे। इसलिए मैं Sharad Pawar की राजनीति फेस वैल्यू पर नहीं लेता जब तक ये सरकार नहीं बनती। जब Shiv Sena, Congress और NCP की सरकार बन जाएगी, ये ये बेसिक जिम्मेदारी तो Sharad Pawar की है सरकार बनाने की, क्योंकि उन्होंने Uddhav Thackery को आश्वासन दिया है। अगर वो बनाते हैं सरकार तो मैं मान लूंगा कि वो अजित पवार के साथ नहीं है, नहीं तो Sharad Pawar के राजनीति पर विश्वास करना बहुत ही मुश्किल है।
शुक्रिया निखिल, आपने अपना समय हमें दिया और जैसे जैसे ये राजनीति करवट बदलती रहेगी हम आपके पास लगातार आते रहेंगे। धन्यवाद।
धन्यवाद।
NewsClick देखने के लिए धन्यवाद।